शरद पवार तो कहते हैं कि मैं तो BJP के साथ जाने के लिए तैयार नहीं था, मेरे ये करने के वजह से शिवसेना और BJP में दरार पड़ी और उसका फायदा अपोजिशन पार्टीज को हुआ। तो उनके हिसाब से ये एक तरीके से उन, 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 उनकी एक चाल थी और जिसमें BJP फंस गई।
देखिए, वो नई नई बातें बताते हैं। उन्होंने एक दिन ये बोल दिया कि राष्ट्रपति शासन उठाना था इसलिए मैंने ये किया, ये कहा ना उन्होंने।
हाँ।
अब मैं आपको उसका, उसकी सच्चाई बताता हूं, आपको सच्चाई चाहिए तो बता ही देता हूं, आपको थोड़ा और सच बता देता हूं जो मैंने रिजर्व में रखा था।
जी बिल्कुल बताइए।
राष्ट्रपति शासन लगाने का आइडिया ही शरद पवार जी का था। शरद पवार जी ने कहा कि देखो, मैं इतने जल्दी यू टर्न नहीं ले सकता, आप राष्ट्रपति शासन लगाइए, राष्ट्रपति शासन लगने के बाद मैं Maharashtra का दौरा करूंगा और फिर मैं ये भूमिका लूंगा कि Maharashtra को स्टेबल गवर्नमेंट चाहिए, इसलिए हम BJP के साथ जा रहे हैं और फिर अपनी संख्या हो जाती है तो ऑटोमेटिक राष्ट्रपति शासन उठ जाएगा। इतना ही नहीं, मैं उसके आगे बढ़कर बताता हूं कि राष्ट्रपति शासन जब लगता है तो एक-एक पार्टी को लेटर देकर पूछा जाता है कि आप सरकार बनाओगे क्या, आप सरकार बनाओगे क्या। तो वैसा ही लेटर एनसीपी को दिया गया और हम सरकार नहीं बनाएंगे, ये जो एनसीपी का लेटर था ये मैंने टाइप किया था, ये मेरे घर पे टाइप हुआ था और उसके ऊपर पवार साहब ने उसमें कुछ करेक्शंस बताए थे, उस करेक्शंस को एग्जीक्यूट करके वो पत्र एनसीपी का दिया गया कि नहीं हम भी सरकार नहीं बनाना चाहते, तब जाकर राष्ट्रपति शासन लगा था। तो इसलिए देखिए, पवार साहब बड़े आदमी है, बड़े नेता है, वो अलग-अलग प्रकार की बातें कहते। सच बात यह है कि जब हमारे साथ शिवसेना ने विश्वासघात किया, हमारे पीठ में खंजर भोंका, उस समय पवार साहब ने ही हमारे साथ बातचीत की थी, पवार साहब ही हमारे साथ सरकार बनाना चाहते थे और फिर जो हुआ वो आप सबने देखा।
तो आज की स्थिति में आपने पवार साहब का बदला पूरा किया, ये आप, ये आप कह सकते हैं। आपने क्योंकि पहले कहा था कि हमें उद्धव ठाकरे का बदला लेना था, इसके लिए जो भी हुआ वो पिछले साल हो गया। तो इस बार, इस बार क्या शरद पवार के साथ बदला पूरा हो चुका है आपका 2 जुलाई को जो हुआ?
देखिए, मैंने देखिए मैंने मैंने जरूर एक बार ये कहा था कि जो बदला है वो पूरा किया, लेकिन उसके बाद मैंने ये भी कहा था कि मेरे जैसे राजनेता को बदला लिया वगैरह ये शब्द ठीक नहीं है, ये गलत है और इसलिए मैंने किसी से बदला नहीं लिया। हाँ, ये जरूर है जो लेजिटिमेट राइट मुझे लोगों ने दिया था, लोगों ने चुनकर BJP शिवसेना को दिया था, लोगों ने लेजिटिमेट राइट टू गवर्न ये मेरे को दिया था क्योंकि मेरे नेतृत्व में चुनाव लड़ा गया था। और जब लोगों का राइट छीनने का काम उद्धव ठाकरे जी ने किया तो लोगों का राइट उनको वापस दिलवाया और जिस सरकार को उन्होंने चुनकर दिया था उस सरकार को हमने वापस बिठाया, अब उसमें एक पार्टनर और लाए।